हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G net पर। दोस्तों आज की जो वीडियो है ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और ये जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि ये आपके होश उड़ा देगी। दोस्तों बिल्कुल सच कह रहा हूँ, ये वीडियो देख के आप बिल्कुल हैरान रह जाएंगे कि ugc net के अंदर दुनिया के सबसे आसान क्वेश्चन, डिट्टो कॉपी क्वेश्चन आते हैं। इस तरह के क्वेश्चन दुनिया के शायद किसी एग्जाम के अंदर आते हों। तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों, और मेरा ये पूरा दावा है कि ये वीडियो देखने के बाद आप जरूर कहेंगे OMG। और दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना दोस्तों, और पूरी देखना इस वीडियो को। इस वीडियो में आपको हर एक चीज पता चलेगी कि ugc net वो किस तरह से क्वेश्चन देता है और कहां से क्वेश्चन देता है। और अगर आप ये वीडियो देख लेते तो आपका नेट तो क्या, आपका JRF भी हो सकता है दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करवाएंगे। नंबर एक पे दोस्तों हम आपको ऑल 10 यूनिट Study Notes देंगे न्यू अपडेटेड सिलेबस के अनुसार, प्लस में सितंबर 2020 में जो क्वेश्चन आए हैं उसके अनुसार हमने ये नोट्स तैयार किए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ऑल 10 यूनिट के Videos देंगे, एड फ्री Videos आपको मिलने वाली है। इसके साथ साथ नंबर 3 पे दोस्तों हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में विद आंसर की आपको मिलने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक टीचिंग के क्वेश्चन अलग देंगे, रिसर्च के अलग देंगे, कम्युनिकेशन के अलग देंगे। इस तरह से सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग-अलग मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में बताएंगे, प्लस में आपको नोट्स भी देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों फ्री में हम आपको 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक old year question paper second भी देंगे विद आंसर की। और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपका Live Mock Test लेंगे यूट्यूब पे। तो दोस्तों अगर आपको एक कोर्स ज्वाइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी इस व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कीजिए या फिर लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है।
तो चलिए दोस्तों अब हम शुरुआत करते हैं हमारी वीडियो की और इसमें दिखाते हैं आपको ugc net से रिलेटेड चौंकाने वाले कुछ क्वेश्चन। दोस्तों ये देखिए, ये हमारा ugc NET JRF paper first जून 2011 का क्वेश्चन पेपर है। ठीक है, इसके अंदर हम क्वेश्चन नंबर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा शायद 20 है वो। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा क्वेश्चन नंबर 22 है। थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ, आपको अच्छे से दिख जाएगा। ये देखिए, तेल की कीमत में 25% की वृद्धि हुई, यदि खर्चा नहीं बढ़ाया जा सकता है तो उपभोग में कमी और मूल उपभोग के बीच अनुपात हमें पता करना है। ठीक है, यहाँ पे आप ये क्वेश्चन की एक बार ये जो हेडिंग है ये आप देख लीजिए। अब हम आगे देखते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन कब कब आया और किस तरह से आया है। अब ये देखिए दोस्तों, ये हमारे पास पेपर फर्स्ट जून 2012 का क्वेश्चन पेपर है और कोड है डब्ल्यू। इसके अंदर हम देखते हैं कि यही क्वेश्चन किस तरह से रिपीट हुआ है।
अब इसमें देखिए दोस्तों, ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 20। पेट्रोल की कीमत में 25% वृद्धि होती है, ग्राहक को अपना उपभोग किस प्रतिशत में कम करना चाहिए जिससे कि पेट्रोल का पहला बिल बदले नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बिल्कुल आसानी से किस तरह से इन्होंने क्वेश्चन दिया हुआ है और पहले भी इन्होंने 25% की बात की थी और अब भी ये 25% की बात कर रहे हैं, यानी कि डिट्टो कॉपी क्वेश्चन है। और अब हम ये देखते हैं दोस्तों, यही क्वेश्चन दोबारा यानी कि तीसरी बार ये क्वेश्चन कब आया है।
अब ये देखिए दोस्तों, आपके सामने ugc net 2019 का क्वेश्चन पेपर है, 24 जून का पेपर है ये और मॉर्निंग शिफ्ट है। इसके अंदर हम देखते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन किस तरह से रिपीट हुआ है। आप देख के बिल्कुल हैरान रह जाएंगे दोस्तों ये क्वेश्चन। अब ये देखिए, ये हमारा क्वेश्चन नंबर 26 है। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि in in a new budget the price of petrol rose by 25%, by how much percent must a person reduce his consumption so that expenditure on it does not increase। इसका मतलब ये है दोस्तों कि प्राइस जो पेट्रोल का प्राइस है वो 25% बढ़ गया है, तो एक व्यक्ति को अपना कितने प्रतिशत अपना खर्च कम करना चाहिए ताकि उसकी ज़िंदगी पे कोई इफेक्ट ना पड़े। तो दोस्तों यहाँ पे आप बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं, बिल्कुल डिट्टो कॉपी यही हमारा क्वेश्चन 2012 के अंदर आया था और यही अब 2019 के अंदर आ गया है। और इसके अंदर सबसे खास बात यह है दोस्तों, इसकी जो स्टेटमेंट और इसका जो आंसर है बिल्कुल सेम है, डिट्टो कॉपी है, इसका आंसर हर बार सेम आता है। तो आप ये क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं कि किस तरह से क्वेश्चन रिपीट हुआ है। और अब हम ये देखेंगे दोस्तों कि ये क्वेश्चन हमें किस तरह से करना है।
तो देखा दोस्तों आपने किस तरह से ugc net के अंदर डिट्टो कॉपी क्वेश्चन रिपीट होते हैं। और दोस्तों हमने और भी काफ़ी Videos बनाई हैं, उसके अंदर और जो टॉपिक है उनमें से दिखाए हमने, जैसे लॉजिकल रीजनिंग में, टीचिंग एप्टीट्यूड में, रिसर्च में, ऐसे कौन से क्वेश्चन है जो डिट्टो कॉपी रिपीट होते हैं।
चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं कि ये पेट्रोल की कीमत में वृद्धि वाले क्वेश्चन किस तरह से किए जाते हैं। दोस्तों इसमें जो एक खास बात होती है वो ये होती है कि जो कीमत है, कीमत के अंदर वृद्धि दी हुई होती है हमें कुछ परसेंटेज, और हमें ये कहा जाता है कि हमारा जो खर्च है उसके अंदर कितना खर्च कम करना चाहिए ताकि हमारा जो है व्यवस्था वो बिगड़े नहीं। तो ये होता है। इसके अंदर क्या होता है कि किसी वस्तु का ए प्रतिशत मूल्य बढ़ा दिया जाता है और उसके बाद हमें पूछा जाता है कि हमारा जो खर्च है, खर्च में कितने प्रतिशत कमी करनी चाहिए। तो ये देखिए इससे हम किस तरह से करेंगे। अब देखिए इसका जो फॉर्मूला है ये, ये है मूल्य वृद्धि पर खर्च में कमी इक्वल टू किसके होगी, 100 गुना में ए। ए होता है जितने प्रतिशत हमें बढ़ाने के लिए कहा जा रहा है। ये देखिए यहाँ पे कीमत में 25% वृद्धि हुई है तो यहाँ एक ही जगह 25% आ जाएगा और बटे में 100 जमा में ए यानी कि 25 ही यहाँ पे आएगा। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम करके देखते हैं कैसे ये क्वेश्चन आएगा। इसमें कहा है कि पेट्रोल की कीमत में 25% की वृद्धि होती है, तो ये इस फॉर्मूले में रख के देखते हैं। तो ये रखा हमने 100 गुना में 25
ये आ गया हमारा दोस्तों 2500 आ गया, ढाई हज़ार आ गया, ठीक है, ढाई हज़ार। और नीचे दिया है 100 जमा में ए, यानी कि 100 जमा में 25, ये हो गया 125 हो गया। यहाँ पे हम लिख लेते हैं 125 हो गया। तो ये दोनों के दोनों क्या आएगी दोस्तों, दोनों के दोनों हमारे पास ये आ जाएगा 2500 बटा में 125, ये हमारे पास आ जाएगा। जब दोस्तों अब ढाई हज़ार को जब हम 125 से डिवाइड करेंगे या काटेंगे तो ये 20% आएगा, यानी कि 20 आंसर इसका आएगा। यहाँ पे ए इसका ऑप्शन है, बिल्कुल राइट ऑप्शन इसका हो जाएगा। तो इस तरह से हमें बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन करना है। यहाँ पे अगर 25 की जगह 40 दे दे या 50 दे दे, जो भी दे दे, वो हमें एक ही जगह रखते जाना है और वो हमारा आंसर आता जाएगा। और दूसरी बात दोस्तों, अगर यहाँ पे ये कह देते हैं कि वृद्धि की जगह अगर वो कह देते हैं कि कमी की जाती है तो हमारा क्या आएगा, कमी आएगा तो दोस्तों यहाँ पे माइनस हो जाएगा, जबकि वृद्धि होगी तो यहाँ पे प्लस प्लस हमें लगाना है। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। और आगे देखते हैं दोस्तों, आगे ये हमारा जून 2011 के अंदर क्वेश्चन आया था। इसके अंदर भी वही है दोस्तों, सेम टू सेम बात है। तेल की कीमत में 25% की वृद्धि हुई, यदि खर्च बढ़ाने की अनुमति नहीं है, यानी कि खर्च नहीं बढ़ा सकता, तो खपत में कमी, वही बात आ गई दोस्तों, यानी कि खर्च में कितना कमी करना है हमें वो बतानी है। सबसे पहले हमें वो निकालना है। और फिर क्या है, मूल खपत के बीच का अनुपात, यानी कि इसमें थोड़ा सा जो क्वेश्चन है वो बढ़ा दिया। अब देखिए हम जो सबसे पहले इसमें खपत में कमी की ये बात पूछ रहा है, तो यहाँ पे हमने देखा कि खपत में कमी कितनी प्रतिशत करनी पड़ेगी, 20% करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे खपत में कमी हम यहाँ पे निकाल लेते हैं कि 20% हमारा आ गया, ये दोबारा निकालने की जरूरत नहीं है। अब आगे देखते हैं खपत में कमी और मूल खपत के बीच का अनुपात क्या है, ये हमें पता करना है। अब देखिए पहले हम मान के चलते कि 100% जो है खर्चा करते थे, उसके बाद क्या है कि 20% हमने कम कर दिया, तो अब इन दोनों के बीच का जो अनुपात है वो हमें निकालना है। अब देखिए खपत में कमी, खपत में कमी कितने प्रतिशत की है हमने, 20% की है, और टोटल खपत कितनी होती थी, हम मान के चलते 100% परसेंट हमारी खपत होती थी। <clears throat> अब देखिए इन दोनों के बीच में अनुपात कितना होगा। अब इन दोनों के बीच में जो अनुपात होगा दोस्तों वो हमारा एक अनुपात पाँच होगा। तो एक अनुपात पाँच ये ऑप्शन नंबर सी के अंदर हमारा आंसर है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए मैं एक बार फिर से आपको समझा देता हूँ। देखिए हमारी खपत में कमी कितनी हुई, 20% हम अब कम खर्चा करना शुरू कर दिए हैं, ठीक है।
अब ये कह रहा है कि खपत में कमी और मूल खपत के बीच का अनुपात, तो ये देखना खपत में कमी 20% और मूल खपत हम मान लेते हैं 100% पहले करते थे, तो अब इन दोनों के बीच का जो रेशो होगा वो होगा एक रेशो फाइव। तो इस तरह से हम ये आंसर निकाल सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये जो 24 जून 2019 में अभी जो हमारा एग्जाम हुआ था उसके अंदर आया था। इसके अंदर देखिए वही क्वेश्चन है। <clears throat> एक बजट में पेट्रोल की कीमत में 25% की वृद्धि हुई, ठीक है, वही बात सेम चलती हुई आ रही है तीसरे क्वेश्चन में भी। किसी व्यक्ति को अपनी खपत में कितने प्रतिशत की कमी करनी चाहिए ताकि उस पर खर्च न बढ़े। अब देखिए यहाँ पे स्टेटमेंट भी सही है और जो प्रतिशत वृद्धि है वो भी सेम दे रखी है, तो इसका आंसर है दोस्तों वो भी हमारा बिल्कुल सेम आएगा, यानी कि 20% इसका आंसर आएगा। और वो मैंने आपको बताया था कि किस तरह से होगा, 100 गुना में 25 बटे में 100 जमा में 25, ये मैंने आपको बताया था। तो इस तरह से करके देखना, ये, ये जो सवाल आपका बिल्कुल आसानी से आ जाएगा। अब देखिए दोस्तों एक चीज़ और आती है। अब ये तो बात होगी हमारी पेट्रोल की कीमत में वृद्धि होगी, लेकिन कई तरह के क्वेश्चन ऐसे हैं जिनके अंदर इन्होंने वृत्त, वृत्त की त्रिज्या, व्यास और जो हमारे आयत होते हैं यानी कि रेक्टेंगल होते हैं उनके बारे में भी कई क्वेश्चन आए हैं। तो वो क्वेश्चन हम किस तरह से करेंगे, सबसे पहले हम क्वेश्चन देख लेते हैं कि किस तरह से आए हैं। यहाँ पे देखिए, यदि एक वृत्त की त्रिज्या तीस पचास प्रतिशत तक बढ़ जाती है तो उस वृत्त की परिधि किस सीमा तक बढ़ेगी। यहाँ पे ये सर्कल की बात करें, सर्कल का जो रेडियस है 50% बढ़ जाता है तो उसका पैरामीटर कितने प्रतिशत बढ़ेगा ये हमें बताना है। और उसके बाद देखिए ये दोबारा फिर दो, दो हज़ार सात के अंदर आया था, वृत्त की त्रिज्या 50% बढ़ जाती है तो उसके क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि होगी। उसके बाद देखिए जैसे ये आया है आयत के बारे में आया, रेक्टेंगल के बारे में आया कि रेक्टेंगल की जो लंबाई और चौड़ाई एक एक प्रतिशत बढ़ जाती है तो उसका जो क्षेत्रफल है उसमें कितना डिफरेंस आएगा वो हमें बताना है। उसके बाद में देखिए ये जून 2010 के अंदर आया था, एक वर्ग की एक प्रतिशत त्रुटि हो जाती है तो उस वर्ग के क्षेत्रफल में कितनी त्रुटि आएगी। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आते हैं। अब ये देखते हैं दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन हमें कैसे करने हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं हम वृत्त यानी कि जो सर्कल जो होता है हमारा, यहाँ पे आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, ये क्वेश्चन हमने इंग्लिश में भी लिखा हुआ है। यानी कि जो सर्कल है, सर्कल की त्रिज्या यानी कि रेडियस। रेडियस अब हम किसे कहते हैं, चलिए मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। ये जैसे मान के चलते हैं ये हमारा सर्कल है, रेडियस होता है दोस्तों यहाँ से लेके यहाँ तक की जो दूरी होती है उसे हम रेडियस कहते हैं। तो ये कह रहा है कि किसी सर्कल की ए प्रतिशत रेडियस बढ़ा दी जाती है तो उसकी परिधि, परिधि माने तो पैरामीटर यानी कि पैरामीटर में क्या डिफरेंस होगा। अब पैरामीटर की बात करें तो पैरामीटर क्या होगा, देखिए पैरामीटर भी मैं बता देता हूँ पैरामीटर क्या होता है। जैसे कि कोई बंदा यहाँ से चला और घूम फिर के यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहीं पे आ गया, ये जो दूरी होती है इसे हम कहते हैं दोस्तों पैरामीटर या परिधि कहते हैं।
तो इसमें जो क्वेश्चन है इसमें पूछा है कि किसी वृत्त की जो रेडियस है वो ए प्रतिशत यानी कि 50% बढ़ा दी जाती है तो उसके पैरामीटर में कितना परसेंट बदलाव होगा। तो इसका जो आंसर होता है दोस्तों वो बिल्कुल सिंपल है। यदि किसी वृत्त की त्रिज्या ए परसेंट बढ़ाई जाती है तो उसकी परिधि में ए परसेंट की ही बढ़ोतरी होगी। ये बिल्कुल ऐसे ही आएगा दोस्तों। जैसे ये देखिए इसने 50% रेडियस बढ़ाई है तो इसका जो पैरामीटर है दोस्तों वो भी 50% ही बढ़ेगा। जितना रेडियस बढ़ेगा उतना ही हमारा पैरामीटर बढ़ेगा। इसके अंदर ज़्यादा सोचने समझने की बात नहीं है, बस आप ये बात ध्यान में रखना कि यहाँ पे रेडियस बढ़ रहा है तो पैरामीटर सेम टू सेम बढ़ेगा जितना रेडियस बढ़ रहा है। अगर पैरामीटर की जगह यहाँ पे एरिया दे दिया जाए ना दोस्तों तो हमारी गड़बड़ हो जाएगी। ये चीज़ आप ध्यान में रखना। सर्कल में अगर रेडियस बढ़ रही है तो उसका पैरामीटर भी सेम टू सेम उतना ही बढ़ेगा। यहाँ पे हमने ये जो एग्जाम्पल भी दे रखा है यहाँ पे आप बिल्कुल आसानी से समझ सकते हैं कि किस तरह से अगर हम रेडियस बढ़ाते हैं तो उसका जो पैरामीटर है वो सेम टू सेम बढ़ता है। यहाँ पे आप देख लेना, और किसी भी दोस्त को कोई भी प्रॉब्लम हो इस क्वेश्चन में तो वो हमसे पूछ सकते हैं, हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। और <clears throat> आगे दोस्तों, आगे हमारे पास ये दिसंबर 2007 के अंदर क्वेश्चन आया था। इसके अंदर कहा है कि किसी वृत्त की त्रिज्या 50% बढ़ जाती है। अब देखिए यहाँ भी इसने यही कहा था वृत्त की त्रिज्या 50% बढ़ जाती है, लेकिन इनमें डिफरेंस क्या है वो देखते हैं हम। देखिए यहाँ पे इन्होंने कहा है कि उसके क्षेत्रफल में वृद्धि हुई। यहाँ पे जो एरिया की बात चल रही है और यहाँ पे क्या है दोस्तों, यहाँ पे हमारे पैरामीटर की बात चल रही है, यानी कि इसकी परिधि की बात चल रही है, परिधि की। तो ये चीज़ हमें ध्यान में रखना है, ठीक है। तो इसमें तो मैंने आपको बताया था कि अगर परिधि की बात पूछे, पैरामीटर की बात पूछे तो पैरामीटर उतना ही बढ़ेगा जितना हमारी त्रिज्या रेडियस बढ़ रही है। लेकिन अगर यहाँ पे एरिया आ जाए तो एरिया का जो फॉर्मूला है वो अलग होगा दोस्तों। उसका फॉर्मूला क्या होगा, उसका फॉर्मूला हम देख लेते हैं। देखिए <clears throat> ये जो फॉर्मूला है दोस्तों ये हमारा दो भुजा वाले जितने भी हमारे आयत है, वर्ग है या फिर हमारा जो सर्कल है उसके ऊपर ये लागू होता है। देखिए इसके अंदर क्या होता है, यदि किसी दो भुजा वाली आकृति जैसे आयत, वर्ग या वृत्त, ये वृत्त के अंदर वैसे दो जो भुजा नहीं होती लेकिन फिर भी इस पे लागू होता है, में x प्रतिशत की वृद्धि होती है तो उसका क्षेत्रफल का फॉर्मूला ये है। अब देखिए उसका फॉर्मूला क्या है, उसका फॉर्मूला ये है 100 जमा में ए, 100 जमा में बी, ये कर लिया हम हमने, बटे में 100 और माइनस में 100, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। तो इसमें हम देखते हैं कि इसमें ये लागू किस तरह से होगा। तो इसमें होगा दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले हम देखते हैं बढ़ोतरी की बात चल रही है। सबसे पहले हम 100 प्लस में 50 करते हैं तो ये कितना आ जाएगा दोस्तों, हमारे पास 150 आ जाएगा।
और फिर दोबारा 100 जमा में 50 करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास 150 आ जाएगा दोस्तों। और फिर बटे में 100 कर लिया हमने और फिर माइनस में 100 करेंगे। तो अब देखते हैं ये क्या होगा। 150 के जब हम 150 से गुना करेंगे तो ये आएगा दोस्तों हमारे पास, जब हम 150 और 150 को गुना करेंगे तो दोस्तों हमारे पास आएगा, मैं यहाँ पे थोड़ा यहाँ पे लिख देते हैं, ये आएगा double two five double zero आ जाएगा। अब बटे में यहाँ पे 100 है, यहाँ पे ये देखिए ये 100 है हमारा, तो दो जीरो से दो जीरो कट गई। अब हमारे पास आ, क्या आ गया दोस्तों, 225 आ गया। अब 225 में ये देखिए यहाँ पे हमारे पास 100 है, माइनस 100 करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों हमारे पास 125 आंसर आएगा यहाँ से। तो यहाँ से हम बिल्कुल आसानी से ये क्वेश्चन कर सकते हैं। बस आपको ये ध्यान में रखना है कि यहाँ पे एरिया के बारे में पूछा हुआ है या पैरामीटर के बारे में। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अब देखिए इसने यही बात कही है कि जब एक आयत की लंबाई और चौड़ाई में एक एक परसेंट की त्रुटि की जाती है तो आयत के एक क्षेत्रफल में त्रुटि क्या होगी। अब इसमें सेम टू सेम यही लगेगा दोस्तों, ये जो क्वेश्चन, ये जो फॉर्मूला है ये हमारा लगेगा, ये जो है हमारा, ठीक है। ये आप इसके अंदर करके देखना, इसके अंदर क्या करोगे, 100 जमा में एक, 100 जमा में एक और बटे में 100 माइनस में 100, इस तरीके से आप ये करके देखना, आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से आ जाएगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आते तो आप हमसे पूछ सकते हैं। आगे ये जो हमारा क्वेश्चन है दोस्तों ये भी सेम टू सेम वैसा ही है, सेम टू सेम इसके अंदर वही फॉर्मूला लगेगा और ये, ये क्वेश्चन है इसमें भी वही फॉर्मूला लगेगा। ये तीनों के तीनों क्वेश्चन आप करके देखना दोस्तों। अगर आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है तो हम इवनिंग की वीडियो में आपको ये करवाएंगे सभी के सभी। तो सबसे पहले आप प्रैक्टिस करके देखना, सभी क्वेश्चन करके देखना, अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो हमें बताना। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाले Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल Nimi g net पर। दोस्तों आज हम मैथमेटिकल रीजनिंग में औसत यानी कि एवरेज वाले क्वेश्चन करने वाले हैं। आपने इस तरह के क्वेश्चन देखे हुए होंगे क्वेश्चन पेपर में और इस तरह के काफ़ी क्वेश्चन आज तक आए हैं दोस्तों। ये क्वेश्चन करना हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी है और ये क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, बस थोड़ा सा हमें इनको समझने की ज़रूरत है। आप बिल्कुल आसानी से इन क्वेश्चन को कर सकते हैं 10 सेकंड के अंदर। तो इस वीडियो में हम आपको बिल्कुल आसानी से बताएंगे कि आप किस तरह से ये क्वेश्चन कर सकते हैं। तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करवाएंगे। नंबर एक पे दोस्तों हम आपको all 10 यूनिट Study Notes देंगे न्यू अपडेटेड सिलेबस के अनुसार, प्लस में सितंबर 2020 में जो क्वेश्चन आए हैं उसके अनुसार हमने ये नोट्स तैयार किए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ऑल 10 यूनिट के Videos देंगे, एड फ्री Videos आपको मिलने वाली है। इसके साथ साथ नंबर 3 पे दोस्तों हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019।
तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में विद आंसर की आपको मिलने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक टीचिंग के क्वेश्चन अलग देंगे, रिसर्च के अलग देंगे, कम्युनिकेशन के अलग देंगे, इस तरह से सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में बताएंगे, प्लस में आपको नोट्स भी देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों फ्री में हम आपको 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक old year question paper second भी देंगे विद आंसर की। और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपका Live Mock Test लेंगे यूट्यूब पे। तो दोस्तों अगर आपको एक कोर्स ज्वाइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कीजिए या फिर लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है।
ये देखिए दोस्तों, ये हमारा दिसंबर 2012 के अंदर क्वेश्चन आया था। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि एक ग्रुप में प्रेक्षणों की संख्या 40 है, यानी कि यहाँ पे हम मान लेते हैं कि एक ग्रुप में मेंबर है 40 है, 40 मेंबर दिए हुए हैं, ये यहाँ पे हम लिख लेते हैं टोटल है 40। अब इसमें पहले 10 सदस्यों का औसत कितना दिया हुआ है, 4.5 दिया हुआ है, ये भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं। पहले 10 का जो औसत है 4.5 यहाँ पे है, और फिर शेष 30 सदस्यों का औसत इन्होंने 35 दिया हुआ है। दोस्तों यहाँ पे मिस्टेक हो गए, 35 नहीं है ये 3.5 है, यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, ठीक है। तो 30 का जो औसत है वो भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं इक्वल टू 3.5 है। अब देखिए, अब इसने कहा कि पूरे ग्रुप का औसत क्या है, और पूरे ग्रुप का औसत निकालना बिल्कुल आसान है दोस्तों। सबसे पहले टेन, दस को 4.5 से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 45 आ जाएगा, और उसके बाद में 30 को जब हम 3.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास 105 हमारे पास आ जाएगा। अब इन दोनों को हम ऐड करेंगे, ये देखिए ऐड करेंगे, ये आ जाएगा 0, 5 और 5 10 की 0 हासिल 1, और ये आ जाएगा 5 और ये आ जाएगा 1, यानी कि 150 हमारे पास आ गया। और ये देखिए यहाँ पे हमारे पास कितना था, टोटल कितना था, 40 लोग थे। तो इसका औसत क्या होगा दोस्तों, औसत के लिए हम टोटल यानी कि जो हमारा ये आया बटे में जो जितने भी सदस्य हैं बटे में 40, 150 बटे में 40, 0 से 0 कट गई, पंद्रह बटे चार, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से आप कर सकते हैं। और आगे देखना दोस्तों, यूजीसी ऐसे ही आसान आसान क्वेश्चन देता है, हमेशा एवरेज जो है ना, एवरेज क्वेश्चन देता है यूजीसी, ऐसे नहीं है कि बहुत मुश्किल कभी नहीं देता, बस थोड़ा सा हमें ध्यान देने की ज़रूरत होती है। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये देखिए, ये हमारा जून 2013 के अंदर क्वेश्चन आया था। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि ए बी सी डी चार संख्याओं का माध्य 100 है, चार संख्याएं दी है ए बी सी डी, इनका माध्य कितना दिया है, माध्य मतलब मीन या एवरेज हम कह सकते हैं, वो इन्होंने दिया है 100 दिया है। यदि सी 70 है तो शेष संख्याओं का माध्य क्या होगा, ये हमें बताना है।
अब देखिए इसके अंदर क्या है कि इन्होंने एवरेज दी है और इन्होंने ये बताया नहीं है कि ए कितना है, बी कितना है और डी कितना है। अब देखिए चार संख्याओं का माध्य कितना है दोस्तों, सौ यहाँ पे दिया है, तो टोटल कितना हो जाएगा दोस्तों। सबसे पहले हम टोटल निकालते हैं, तो टोटल के लिए क्या करेंगे, चार गुना में सौ करेंगे, कितना आ जाएगा हमारे पास, चार सौ आ जाएगा। अब देखिए अब इसने कहा है कि यदि सी सत्तर है, सी की जो वैल्यू है वो कितनी दी हुई है दोस्तों, यहाँ पे इन्होंने सत्तर दी हुई है, तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, चार सौ में से हम सत्तर माइनस करेंगे तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास, तीन सौ तीस हमारे पास आ जाएगा। अब इसने कहा है कि शेष संख्याओं का माध्य क्या होगा, जो लास्ट में बच गई, कितनी बच गई हमारे पास, तीन संख्याएं बच गई, उनका माध्य क्या होगा। अब देखिए तीन सौ तीस बटे में तीन करेंगे हम, ये आएगा एक सौ दस यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा, और जो एक सौ दस है वो है हमारा ऑप्शन नंबर डी। तो यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि कितने आसान आसान क्वेश्चन यूजीसी दे रहा है। और अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ये हमारा दिसंबर दो हज़ार तेरह के अंदर आया था। विद्यार्थियों की एक कक्षा के प्राप्त अंकों का माध्य 65 है, यानी कि एक क्लास है उसके अंदर जितने भी विद्यार्थी हैं उनके जो अंक आए हैं उनका जो एवरेज है दोस्तों वो 65 यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है। कक्षा के आधे विद्यार्थियों का प्राप्त अंक 45 है। अब देखिए जो आधे विद्यार्थी हैं उनका जो मध्यांक यानी कि एवरेज है वो कितनी है, 45 है। और सबसे पहले एक चीज़ यहाँ पे जो टोटल विद्यार्थी है वो कितने हैं दोस्तों, 40 है हमारे पास। टोटल कितने हैं, 40, और 40 के सभी के सभी का एवरेज कितना है, 65 है। अब यहाँ पे कक्षा के आधे विद्यार्थियों का माध्य 45 है। आधे का मतलब क्या है दोस्तों, 20 जो विद्यार्थी है उनका जो माध्य है 45 है। अब क्या करना है, बचे हुए विद्यार्थियों के प्राप्त अंक का माध्य क्या है वो हमें निकालना है। अब देखिए अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले 65 को हम 40 से गुना करेंगे तो दोस्तों ये आ जाएगा हमारे पास छब्बीस सौ, टू सिक्स डबल जीरो आ जाएगा। और आगे इन्होंने कहा है कि आधे विद्यार्थियों का माध्य कितना है, 45 है। जब हम 20 को 45 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास 900। अब देखिए अब हमारे पास कितने विद्यार्थी रह गए, 20 हमारे पास विद्यार्थी रह गए। और यहाँ पे जो अंक है वो कितने रह गए, जब 2600 में से हम 900 माइनस करेंगे तो दोस्तों ये आ जाएगा हमारे पास 1700 आ जाएगा। अब एवरेज निकालने के लिए हम क्या करेंगे, 1700 डिवाइड बाय 20 यहाँ पे कर देंगे तो 0 से 0 कट गया और दो अट्ठे सोलह, दो पंजे दस, यानी कि 85 यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा। और जो 85 है वो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हैं। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों।
ये देखिए, ये क्वेश्चन भी बिल्कुल आसान है। इसके अंदर क्या कहा है, 210 छात्रों का एक समूह किसी परीक्षा में शामिल हुआ। ठीक है, 210 छात्र है टोटल, वो किसी एग्जाम के अंदर बैठे। एक बटे तीन में एक, एक तिहाई में छात्रों का माध्य 60 पाया जाता है, शेष छात्रों का माध्य 78 पाया जाता है, तब संपूर्ण समूह का माध्य क्या होगा। अब ये देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल आसान है, मैं आपको बता देता हूँ कैसे होगा ये। <clears throat> देखिए टोटल हमारे पास कितने हैं, टोटल है हमारे पास 210 है। अब देखिए एक तिहाई छात्रों का माध्य 60 है। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि एक तिहाई कितना होता है दस, दो सौ दस का। देखिए 210 का एक तिहाई हम निकालते हैं, 210 बटे में 3 कर लेते हैं, तो ये कितना आएगा दोस्तों हमारे पास 70 यहाँ से आ जाएगा। यानी कि 70 जो स्टूडेंट है उनका एवरेज कितना है, 60 दिया है, और शेष छात्रों का 78 पाया जाता है। अब शेष छात्र कितने रहेंगे दोस्तों हमारे पास, वो रहेंगे 140 रहेंगे। ठीक है, 140 का जो माध्य है वो कितना है, 78 दिया है। अब देखिए, अब हमें टोटल का वो अब माध्य निकालना है, तो 70 को 60 से गुना करेंगे, छः सत्ता बयालीस, यानी कि बयालीस सौ आ जाएगा यहाँ से हमारे पास। और फिर 140 को 78 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो मैं अभी करके देख लेता हूँ वो कितना आएगा। 140 मल्टीप्लाई में 78, ये आ जाएगा 10,920 यहाँ से आ जाएगा, यानी कि 10,920 यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम क्या करेंगे, इन दोनों को ऐड करेंगे, फिर हम, हम जो है पूरा एवरेज निकालेंगे। अब देखिए इनको जब हम ऐड करेंगे प्लस में बयालीस सौ, ये पंद्रह हज़ार एक सौ बीस आ जाएगा, पंद्रह हज़ार एक सौ बीस यहाँ से आ गया हमारे पास। अब हमें एवरेज निकालना है टोटल का, तो पंद्रह हज़ार एक सौ बीस को हम डिवाइड किससे करेंगे, दो सौ दस से हम डिवाइड करेंगे। दो सौ दस से हम जब इनको डिवाइड करेंगे, जब हम पंद्रह हज़ार एक सौ बीस को दो सौ दस से डिवाइड करेंगे तो दोस्तों ये आ जाएगा हमारे पास सेवेंटी टू आ जाएगा, और सेवेंटी टू हमारा ऑप्शन नंबर फोर दिया हुआ है। तो दोस्तों इस तरह से बिल्कुल आसानी से आप कर सकते हैं। और एक बार फिर से मैं बता देता हूँ ये आने, ये क्वेश्चन कैसे आएगा। सबसे पहले हमारे पास टोटल जो दो सौ दस दिए हुए हैं, दो सौ दस में एक तिहाई छात्रों का माध्य साठ दिया है। एक तिहाई का मतलब होता है दोस्तों सत्तर जो स्टूडेंट है उनका माध्य 60 दिया है। और फिर एक जो बच के शेष छात्र शेष छात्र बचे हमारे पास 140, 140 का 78 दिया हुआ है इन्होंने। तो अब टोटल का हमें निकालना है। टोटल का निकालने के लिए पहले 70 को 60 से मल्टीप्लाई करेंगे, 4200 आ गया। फिर 140 को 78 से करेंगे तो 10,920 आ जाएगा। और फिर इन दोनों को हम ऐड करेंगे, इन दोनों को ऐड करने से 15,120 आ गया। अब 15,120 को 210 से हम डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास 72 आ जाएगा। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। और दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन अब की बार भी आने की संभावना है क्यों, क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी सालों से आ रहे हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए, अब ये देखिए दोस्तों, ये हमारा अगस्त 2016 का क्वेश्चन पेपर है। और ये क्वेश्चन दोस्तों आप सभी को करना है, अपने हिसाब से करना, बिल्कुल आसान है दोस्तों, कोई इसमें घबराने वाली बात नहीं है। जैसे जैसे हमने पीछे के क्वेश्चन किए वैसे ये क्वेश्चन है, आप थोड़ा सा दिमाग लगाना और देखना इसका आंसर क्या आएगा। प्रैक्टिस करना ज़रूरी है दोस्तों। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है इस क्वेश्चन के अंदर, आपको समझ में नहीं आता है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, ये नंबर हमने दिया हुआ है। और इस नंबर से आप हमारा पेड ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको पेड ग्रुप ज्वाइन करना है तो आप हमें इस नंबर पे मैसेज कीजिए, हम आपको पूरी की पूरी जानकारी दे देंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
N T A U G C NET यानी Nimi G net, all ten unit study notes, all ten unit ad free videos, 2012 से लेकर 2020 तक all shift question paper first and second with answer key, topic wise question paper Hindi English, most repeated question videos और notes. Download it on Google Play Store.
Hello नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Nimi g net पर। दोस्तों आज हम मैथमेटिकल रीजनिंग में 3 से 4 तरह के क्वेश्चन करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, वैसे तो मैथमेटिकल रीजनिंग बहुत ज़्यादा बड़ी है, उसके अंदर काफ़ी तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, लेकिन हम उन चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं जो ugc net के अंदर बार-बार पूछी जाती है, जो कॉन्सेप्ट बार-बार आता है ugc net के अंदर। तो आज हम आपके सामने 3 से 4 तरह के क्वेश्चन लेके आए हैं, इनमें से करीब 10 से 15 बार क्वेश्चन आए हैं दोस्तों। तो ये जो टॉपिक है हमारे लिए करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये होती है दोस्तों कि हमें ये पता होना चाहिए कि हमें क्या पढ़ना और क्या नहीं पढ़ना, तभी हमारा एग्ज़ाम क्लियर हो सकता है। तो हम यहाँ पे आपके लिए चुनिंदा ऐसे क्वेश्चन लेके आए हैं जो बार-बार रिपीट होते हैं क्वेश्चन पेपर में। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना।
अब ये देखिए दोस्तों, ये हमारा दिसंबर 2014 के अंदर क्वेश्चन आया था अनुपात का, यानी कि रेशो का, और ये क्वेश्चन हमारा तीन से चार बार आ चुका है। और अभी जो हमारा रिसेंटली पेपर हुआ था, जून 2019 का क्वेश्चन पेपर हुआ था, उसमें भी ये क्वेश्चन आया था। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम किस तरह से करेंगे वो हम बिल्कुल आसानी से देखेंगे। देखिए सबसे पहले इसने दिया है कि दो संख्याएं जिनका अनुपात कितना है, थ्री अनुपात फाइव, यानी कि रेशो कितना दिया है, थ्री रेशो फाइव दिया है। अगर उन, अगर इसमें से नौ को उन संख्या में से घटा दिया जाए, यानी कि ये जो ऊपर रेशो दिया है इसमें से नौ माइनस कर दिया जाए, तो हमारा जो रेशो है वो कितना हो जाएगा, बारह रेशो तेईस हो जाएगा। हमें यहाँ पे क्या है कि संख्याएं निकालनी है, दी हुई नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो इसके लिए हम x मान लेते हैं। तो यहाँ पे मान लिया थ्री एक्स जो संख्या है और दूसरी हमने मान ली फाइव एक्स। अब इसमें क्या करेंगे, अगर उनमें से नौ को घटा दिया जाए तो इनमें हम माइनस नाइन कर लेते हैं और यहाँ भी हमने माइनस नाइन कर लिया। अब देखिए अब जो रेशो है वो हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, इक्वल टू बारह बटे तेईस इसका रेशो हो जाएगा। अब देखिए इसको कैसे सोल्व करेंगे। अब इनमें हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, यानी कि एक दूसरे के साथ गुना करेंगे। तेईस है, तेईस की इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे और बारह है, बारह की इसके साथ मल्टीप्लिकेशन करेंगे। अब देखिए यहाँ पे मैं इक्वेशन लिख लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तेईस इंटू में थ्री एक्स माइनस में नाइन लिख लिया, इक्वल टू में क्या होगा, बारह इंटू में फाइव एक्स माइनस में नाइन, ये मैंने लिख लिया। अब देखिए अब दोनों को हम मल्टीप्लाई करते हैं, तेईस को जब हम तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास सिक्सटी नाइन, ये आ जाएगा सिक्सटी नाइन एक्स आ जाएगा। माइनस में जब हम तेईस को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास दो सौ सात आ जाएगा इक्वल टू में। अब ये देखिए बारह पंजे साठ, ये ये हो जाएगा साठ एक्स और बारह निम्मे एक सौ आठ, यानी कि ये आ जाएगा हमारे पास एक सौ आठ आ जाएगा। अब देखिए अब इसे हम कैसे करेंगे, ये जो साठ एक्स है दोस्तों ये यहाँ पे आएगा, यहाँ पे ये प्लस है, यहाँ के क्या आ जाएगा माइनस हो जाएगा। सिक्सटी नाइन में से जब साठ एक्स माइनस होंगे तो क्या रह जाएगा हमारे पास, नाइन एक्स यहाँ पे रह जाएगा। और इक्वल टू में ये देखिए यहाँ पे दो सौ सात जो ये है, यहाँ पे ये माइनस का है और यहाँ आके क्या हो जाएगा दोस्तों हमारे पास प्लस का हो जाएगा। अब देखिए प्लस के दो सौ सात है हमारे पास और माइनस के एक सौ आठ, तो यानी कि दो सौ सात में से एक सौ आठ जब हम माइनस करेंगे तो कितना रह जाएगा हमारे पास, नाइन्टी नाइन यहाँ पे इस साइड में रह जाएगा। अब देखिए यहाँ पे नाइन एक्स है और यहाँ पे नाइन्टी नाइन है, तो यहाँ से x की जो वैल्यू है दोस्तों वो, वो क्या आ जाएगी हमारे पास, ग्यारह वैल्यू आ जाएगी। यानी कि नाइन्टी नाइन बटे में नाइन करेंगे, यहाँ पे मैं करके दिखा देता हूँ, नाइन्टी नाइन बटे में नाइन करेंगे तो क्या आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा। अब देखिए अब ग्यारह ग्यारह क्या है हमारी इलेवन एक्स की वैल्यू आई है, और जब ये x की वैल्यू थ्री एक्स और फाइव एक्स के अंदर रखेंगे तो क्या होगा, थ्री एक्स के अंदर x की वैल्यू रखेंगे तो ग्यारह तीन तैंतीस हो जाएगा, एक जो हमारी जो रकम है वो हो जाएगी तैंतीस, और दूसरी क्या होगी फाइव एक्स की जगह वो इलेवन रखेंगे तो ग्यारह पंजे पचपन, यानी कि दूसरी क्या हो जाएगी फिफ्टी फाइव। तो हमारी दोनों की दोनों संख्या क्या होगी, एक होगी थर्टी थ्री और दूसरी होगी फिफ्टी फाइव। तो हमारा जो आंसर होगा वो सी आंसर यहाँ से आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से ये क्वेश्चन कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको ये समझ में ना आए तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, हम आपको सॉल्यूशन दे देंगे, अच्छे से समझा देंगे। और चलिए अब हम अगला क्वेश्चन करके देखते हैं दोस्तों, उसमें आपको बिल्कुल आसानी से और भी समझ में आ जाएगा अगर कोई कंफ्यूजन रहा हुआ है तो।
दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करवाएंगे। नंबर एक पे दोस्तों हम आपको all ten unit study notes देंगे, न्यू अपडेटेड सिलेबस के अनुसार, प्लस में सितंबर 2020 में जो क्वेश्चन आए हैं उसके अनुसार हमने ये नोट्स तैयार किए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ऑल टेन यूनिट के Videos देंगे, एड फ्री Videos आपको मिलने वाली है। इसके साथ साथ नंबर तीन पे दोस्तों हम आपको दो हज़ार बारह से लेकर दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में विद आंसर की आपको मिलने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको दो हज़ार बारह से लेकर दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक टीचिंग के क्वेश्चन अलग देंगे, रिसर्च के अलग देंगे, कम्युनिकेशन के अलग देंगे। इस तरह से सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में बताएंगे, प्लस में आपको नोट्स भी देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों फ्री में हम आपको दो हज़ार बारह से लेकर दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक old year question paper second भी देंगे विद आंसर की। और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपका Live Mock Test लेंगे यूट्यूब पे। तो दोस्तों अगर आपको एक कोर्स ज्वाइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए या फिर लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है।
अब देखिए दोस्तों ये हमारा जुलाई 2018 के अंदर क्वेश्चन आया था। इसके अंदर कहा है कि दो संख्याओं का अनुपात दो अनुपात पाँच है, यदि दोनों संख्याओं में 16 जोड़ दिया जाए तो उनका अनुपात क्या हो जाता है, एक अनुपात दो हो जाता है। सेम टू सेम ये वही क्वेश्चन है दोस्तों, उसी तरीके से हमें करना है। अब देखिए जो संख्या है वो हम x लेके चलते हैं, तो अब देखिए इसमें टू एक्स मान लिया और दूसरी हमने मान ली फाइव एक्स मान ली। अब देखिए यदि दोनों संख्याओं में 16 जोड़ दिया जाए, अब देखिए इनमें हम 16 16 ऐड कर लेते हैं, इसमें 16 ऐड कर लिया और इसमें 16 ऐड कर लिया प्लस में यहाँ पे। अब देखिए तो उनका अनुपात कितना हो जाता है, एक अनुपात दो हो जाता है। तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये डिवाइड कर दिए तो इक्वल टू में किसके हो जाएंगे, एक बटे दो हो जाएगा। अब दोबारा इसमें वही करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, इसकी इसके साथ मल्टीप्लाई किया और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया। अब देखिए इसमें हम क्या करेंगे, जब दो को यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, दो को हम जब दो एक्स प्लस में सोलह यहाँ पे ये आ गया हमारे पास,
और इक्वल टू में ये एक है, ये आ गया फाइव एक्स प्लस में सोलह यहाँ पे। अब देखिए दो दूनी चार एक्स, सोलह दूनी बत्तीस बराबर में ये तो एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना ही रहेगा फाइव एक्स प्लस में सोलह। अब देखिए अब इसमें क्या करेंगे, ये जो फोर एक्स है इसको यहाँ पे लेके आएंगे तो यहाँ क्या रह जाएगा दोस्तों, यहाँ हमारे पास केवल x रह जाएगा, यानी कि पाँच एक्स में से जब चार एक्स जाएगा तो एक एक्स रह जाएगा। और ये जो सोलह है दोस्तों, सोलह को इस साइड में लेके आएंगे तो ये यहाँ पे क्या रह जाएगा हमारे पास, सोलह रह जाएगा, यानी कि x की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास यहाँ पे सोलह वैल्यू आ जाएगी। अब देखिए x यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, सोलह आ गया। और अब देखिए अब जो रियल जो हमारी संख्या है वो निकालते हैं। सोलह को जब हम टू एक्स और फाइव एक्स के अंदर रखेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे रखेंगे तो सोलह दूनी बत्तीस, एक जो संख्या है वो हमारी बत्तीस आ जाएगी और दूसरी क्या होगी, सोलह गुना में पाँच करेंगे तो सोलह पंजे अस्सी, दूसरी क्या आ जाएगी हमारे पास अस्सी। तो दोनों की दोनों जो संख्या वो क्या हो जाएगी, एक तो बत्तीस हो जाएगी और दूसरी हो जाएगी अस्सी। ये हमारा ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से भी मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ये हमारा जून 2019 के अंदर आया था। अब ये देखिए ये थोड़ा सा उनसे अलग है लेकिन बिल्कुल आसान है। इसमें कहा है कि यदि एक सौ बावन को तीन, चार, पाँच और सात के अनुपात में चार भागों में विभाजित किया जाता है तो सबसे छोटी संख्या क्या होगी, सबसे छोटा भाग क्या होगा। यहाँ पे आप इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं, बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा। यानी कि एक संख्या है हमारे पास एक सौ बावन टोटल, और जो अदर जो संख्या है जो चार संख्या से मिलके ये एक सौ बावन बना है तो उनका जो अनुपात है तीन, चार, पाँच, सात इन्होंने अनुपात दिया हुआ है। तो ये कह रहा है कि सबसे छोटा जो पार्ट है यानी कि सबसे छोटा थ्री है, यहाँ पे थ्री की रियल वैल्यू क्या होगी वो हमें पता करना है। तो इसके लिए बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, तीन, चार, पाँच और सात इन, इन सभी को आप काउंट कर लीजिए। ये कितना होगा, ये हमारा होगा दोस्तों उन्नीस हो जाएगा। तीन, चार, पाँच और सात ये होता है उन्नीस होता है। ये मान लिया हमने उन्नीस एक्स हमने मान लिया। अब देखिए x की वैल्यू क्या आएगी, x इक्वल टू एक सौ बावन बटे में उन्नीस। अब देखिए अब देखिए दोस्तों एक सौ बावन को जब हम उन्नीस से कट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा दोस्तों, अभी देख लेते हैं, मैं डिवाइड कर लेता हूँ। यहाँ पे आएगा आठ आएगा दोस्तों। x की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, आठ आ जाएगी। और जब हम आठ को थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास, आठ दिया चौबीस, यानी कि चौबीस इसका आंसर बिल्कुल आसानी से आ जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं और फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम है इसके अंदर तो आप हमसे पूछ सकते हैं।
तो अब हम अगले तरह का क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये देखिए, ये थोड़ा अलग टाइप है, ये अनुपात का टाइप नहीं है, ये अलग टाइप आ गया इसके अंदर। इसके अंदर क्या है कि ये थोड़ा बेसिक क्वेश्चन है दोस्तों। इस तरह इस तरह के क्वेश्चन में कोई ज़्यादा हमें फॉर्मूले वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसमें हम ये क्वेश्चन पढ़ के देखते हैं। एक से पैंतालीस तक की उन विषम संख्याओं को जो तीन से विभाजित हो एक आरोही क्रम में रखा गया है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे इंग्लिश में पढ़ने की कोशिश करते हैं। इसने कहा है कि the odd number from one to forty five. Odd number कौन से होते हैं दोस्तों? जो थ्री से डिवाइड होते हैं। और इसमें कहा है कि which are exactly divide by three, यानी कि जो नंबर तीन से डिवाइड होते हैं उनको हमें काउंट करना है और एक से लेके पैंतालीस तक हमें काउंट करना है। और आ, आगे देखिए इसने क्या कहा है, the number at sixth position, जो छठे नंबर पोजीशन पे जो आए वो हमें बताना है कि इनमें से कौन सा आएगा। अब देखिए इसके अंदर ओड नंबर कौन से होते हैं, यानी कि तीन की काउंटिंग हम कह सकते हैं तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह और अट्ठारह। अब देखिए ये सभी के सभी तीन से डिवाइड हो रहे, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब देखिए ये कह रहा है कि छठे नंबर पे कौन सी संख्या आएगी, छठे नंबर पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छठे पे क्या आ रहा है, अठारह आ रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, हमारा ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। ये बेसिक क्वेश्चन होते हैं, बस थोड़ा सा ध्यान लगाने की ज़रूरत होती है। इनमें कोई फॉर्मूला यूज़ नहीं करना और ना ही कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये हमारा दिसंबर 2013 के अंदर आया है। ये भी देखिए, ये भी बिल्कुल आसान है। इसने कहा है कि निम्नलिखित सीरीज, ये इन्होंने एक सीरीज दी है इतनी बड़ी, इसमें क्या करना है कि कितने युग्मों के बीच में दो का अंतर है। अब हमें ये ऐसी डिजिट देखनी इनके बीच में कि जिनके अंदर डिफरेंस दो दो का हो। अब देखिए, ये देखिए छः और चार, इन दोनों के बीच में दो का अंतर है। फिर आगे हम देखते हैं कि पाँच और तीन के बीच में अंतर है। अब देखिए आठ और छः, इन दोनों के बीच में भी दो का अंतर है। तो इस तरह से हमें डिजिट देखने की ऐसे कितनी डिजिट बनती है हमारे, कितने युग्म बनते हैं जिनके अंदर दो दो का अंतर है। तो दोस्तों आप ये बिल्कुल आसानी से देखना, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, करके देखना, आपको आसानी से ये आंसर आ जाएगा। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला है हमारा दोबारा फिर दिसंबर 2013 के अंदर ही आया था। जीरो से लेकर 99 तक की सभी संख्याएं लिखता है। कोई व्यक्ति है जो जीरो से लेकर निन्यानवे तक संख्याएं लिखता है। उसके बाद क्या करता है, इसमें अंक तीन कितनी बार आया। अब ये कह रहा है कि तीन जो है वो कितनी बार आता है वो हमें पता करना है। अब देखिए तीन कैसे कैसे आ सकता है, जैसे तीन आ गया, तेरह आ गया, तेईस आ गया, और फिर क्या आएगा, जैसे तीस आ गया, इकतीस आ गया, बत्तीस आ गया। इस तरीके से ये कह रहा है कि तीन जो है वो कितनी बार काउंट हुआ है ये हमें बताना है। तो दोस्तों ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, ये आप करके देखना, सोच के देखना, आ जाएगा। इसके अंदर ऐसा कोई नहीं है कि हम इसमें कोई फॉर्मूला लगाए या इसकी कोई ट्रिक है, तो ये बिल्कुल आसान है, आप थोड़ा समझने की कोशिश करना। और अगर फिर भी आपको नहीं आए तो मैं कह रहा हूँ कि आप हमें व्हाट्सअप कीजिए इस नंबर पे, हम आपको इसका पूरा सोल्यूशन दे देंगे। अब ये देखिए दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है हमारा पहले वाले क्वेश्चन से बिल्कुल डिफरेंट है। पहले वाले क्या थे, हमारे रेशो के क्वेश्चन थे और सिंपल क्वेश्चन थे, लेकिन इस तरह के क्वेश्चन क्या है कि ये थोड़े हमें पजल कर देते हैं। सबसे पहले इस क्वेश्चन को देखते हैं हम, इसमें क्या कहा गया है। यादव, अर्जुन, राजेश तथा कमल क्रिकेट खेलते हैं, राजेश तथा कमल टेनिस खेलते लेकिन फुटबॉल नहीं खेलते, यादव बैडमिंटन नहीं खेलता परंतु गोल्फ खेलता। अब देखिए कितना कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है दोस्तों, तो इसमें काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं हम और हमें पता नहीं चलता कि इसका सही से आंसर क्या है। लेकिन अगर हम इसे सही सिस्टमेटिक ढंग से करें तो ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। अब देखिए ये क्वेश्चन कैसे होगा, इसके लिए हम शुरू से ही एक टेबल बना के चलते हैं ताकि हमें आसानी से सब कुछ समझ में आ जाए। अब देखिए इसमें हम क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले यहाँ से पढ़ते हैं, यादव, अर्जुन, राजेश तथा कमल क्रिकेट खेलते हैं, तो इनकी हम टेबल बना लेते हैं। यादव को हम लिख लेते हैं वाई लिख लिया हमने, उसके बाद में अर्जुन, ये हमने लाइन लगा ली, फिर लिख लिया हमने ए, ए की फिर ये लाइन लगा ली हमने, उसके बाद में राजेश, राजेश का आर लिख लिया, फिर ये लगा ली हमने लाइन, उसके बाद में कमल, कमल का हमने लिख लिया के, फिर हमने ये लाइन लगा ली। ये क्या है कि चारों के चारों क्या है, क्रिकेट खेलते हैं, तो क्रिकेट के लिए ऊपर से हम इस तरीके से टेबल बना लेंगे। ये ये हमने बना ली और यहाँ पे ऊपर हमने हम लिख लेंगे यहाँ पे क्रिकेट, यानी कि सी हम यहाँ पे लिख लेंगे। ये चारों के चारों क्रिकेट खेलते हैं तो यहाँ पे टिक मार्क कर देते हैं कि ये सभी के सभी खेलते हैं क्रिकेट। उसके बाद में देखिए राजेश तथा कमल टेनिस खेलते हैं। अब देखिए राजेश और कमल क्या है, वो टेनिस खेलते हैं, तो टेनिस का हम यहाँ पे कॉलम बना लेते, ये बना लिया। राजेश और कमल टेनिस खेलते तो इनके आगे टिक कर देते हैं। उसके बाद क्या है, लेकिन फुटबॉल नहीं खेलते। अब फुटबॉल का यहाँ पे ये बना लेते हैं, फुटबॉल का हम लिख लेते हैं एफ, फुटबॉल ये दोनों के दोनों नहीं खेलते। उसके बाद क्या है, यादव बैडमिंटन नहीं खेलता परंतु गोल्फ खेलता है। अब देखिए दो चीज़ और रही आ गई यहाँ पे, एक बैडमिंटन आ गया, एक गोल्फ आ गया, तो इनका भी हम यहाँ पे बना लेते हैं। यहाँ पे हमने बी बना लिया बैडमिंटन का और जी बना लिया हमने गोल्फ का। अब देखिए इसमें ये क्या कह रहा है कि यादव जो है बैडमिंटन नहीं खेलता, यादव ये रहा हमारा बैडमिंटन, ये रहा, इस पे हम कट कर देते हैं। बैडमिंटन नहीं खेलता परंतु गोल्फ खेलता है, गोल्फ के आगे हम टिक कर देते हैं। अब देखिए आगे क्या है, अर्जुन टेनिस नहीं खेलता। अब देखिए अर्जुन कहाँ है, अर्जुन हमारा ये, अर्जुन जो है टेनिस नहीं खेलता, तो यहाँ पे हमने जो क्रॉस कर दिया। उसके बाद में कि ये फुल स्टॉप है दोस्तों, गलती से हो गया। कमल कभी कभी बैडमिंटन खेलता है। कमल क्या है, वो बैडमिंटन खेलता है। कमल कहाँ पे हमारा, ये रहा कमल। कमल क्या है, बैडमिंटन खेलता है। ये यहाँ में, यहाँ पे हमने इस पे राइट क्लिक कर दिया। अब देखिए कौन केवल क्रिकेट खेलता। अब हमें बताना कि ऐसा कौन सा बंदा है जो केवल और केवल क्रिकेट खेलता और कुछ नहीं खेलता, वो हमें बताना है। अब देखिए यहाँ पे इस पूरे ग्राफ में देखिए जो केवल क्रिकेट खेलता है, क्रिकेट का हमारा ये कॉलम है, इसके अंदर केवल क्रिकेट खेलने वाला कौन है, ये देखिए ये हमारा अर्जुन है। ठीक है, अर्जुन केवल और केवल क्रिकेट खेलता है और कुछ भी नहीं खेलता, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर क्या होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पे ये रहा अर्जुन। कुल अस अब ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने एक टेबल बनाई, ये पूरी की पूरी टेबल से हमारा जो आंसर है बिल्कुल आसानी से आ गया, कोई कंफ्यूजन नहीं हुआ। तो इसी तरीके से दोस्तों आपको क्वेश्चन करना है एग्जाम के अंदर, बिल्कुल आसानी से आपका आंसर आ जाएगा, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, आगे हमारा कौन सा क्वेश्चन है। अब ये देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन हमारा अभी तक दो बार आया है और अब की बार भी मेरे को शक है कहीं ऐसा क्वेश्चन ना आ जाए तो मैं करवा देता हूँ। ये देखिए जनवरी 2017 के अंदर क्वेश्चन आया था। इसमें कहा है कि निम्नलिखित में से सतत प्रकार के डेटा की पहचान कीजिए। सतत प्रकार का डेटा वो होता है जो कंटिन्यूस जो कंटिन्यूस चलता रहे उसे हम कहते हैं। अब देखिए कंटिन्यूस का मतलब ये है कि जो चलता रहे चलता रहे, जिसका कोई पैटर्न ना हो उसे हम कहेंगे। अब देखिए इसमें किस तरह से इसे हम आइडेंटिफाई करेंगे। देखिए इसमें चार ऑप्शन दिए। एक व्यक्ति द्वारा बोले जा सकने वाली भाषाओं की संख्या। अब देखिए एक व्यक्ति है उसकी संख्या को हम काउंट कर सकते हैं अच्छे से, हमें पता है कि कोई व्यक्ति दो बोलता है, चार बोलता है, कितनी बोलता है, ये हमें पता है। ठीक है, तो ये कंटिन्यूस नहीं होगा। उसके बाद में घर में बच्चों की संख्या, ये भी हम अच्छे तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि एक घर में चार बच्चे, दस बच्चे, कितने बच्चे, वो हमें सभी का पता होता है। अब आगे कि शहर की जनसंख्या, ये भी हम अच्छे तरीके से बता सकते हैं कि एक शहर की संख्या कितनी है, इतने लाख जनसंख्या है। अगला है हमारा एक कक्षा में छात्रों का वजन। अब देखिए ये हमारा ऊपर नीचे हो सकता है, ये बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, कंटिन्यूस तरीके से बढ़ सकता है और घट भी सकता है। तो ये देखिए जो वज़न है वो हो सकता है किसी का मान के चलते कि 40 किलो हो, दूसरे बच्चे का साढ़े चालीस किलो हो, तीसरे बच्चे का 35 किलो हो, तो ऊपर नीचे ऊपर नीचे ये इस तरीके से हो सकता है, इस तरीके से कंटिन्यू हो सकता है। ये हम ये नहीं कह सकते कि एक क्लास है उसके अंदर सभी बच्चों का वज़न है वो 45 किलो है, ये ऐसे हम नहीं कह सकते।
बिल्कुल सही रूप से इसको नहीं कह सकते। तो इसका जो आंसर होगा ये कक्षा में छात्रों का वजन, इस तरीके से इसको आइडेंटिफाई करें। दोस्तों हमारी तरह से इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। अगर किसी दोस्त को इस क्वेश्चन का आंसर देने का और भी कोई तरीका पता है तो वो आप हमें कमेंट बॉक्स के ज़रिए बता सकते हैं, लेकिन हमारी तरफ से यही एक तरीका, इस तरीके से हम इसका आंसर निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन जरूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करवाएंगे। नंबर एक पे दोस्तों हम आपको all 10 unit study notes देंगे न्यू अपडेटेड सिलेबस के अनुसार, प्लस में सितंबर 2020 में जो क्वेश्चन आए हैं उसके अनुसार हमने ये नोट्स तैयार किए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ऑल 10 यूनिट के Videos देंगे, एड फ्री Videos आपको मिलने वाली है। इसके साथ साथ नंबर 3 पे दोस्तों हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में विद आंसर की आपको मिलने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक टीचिंग के क्वेश्चन अलग देंगे, रिसर्च के अलग देंगे, कम्युनिकेशन के अलग देंगे। इस तरह से सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग-अलग मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में बताएंगे, प्लस में आपको नोट्स भी देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों फ्री में हम आपको 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक old year question paper second भी देंगे विद आंसर की। और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपका Live Mock Test लेंगे यूट्यूब पे। तो दोस्तों अगर आपको एक कोर्स ज्वाइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी इस व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कीजिए या फिर लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है।
nta ugc net यानी Nimi g net, all 10 unit study notes, all 10 unit ad free videos, 2012 से लेकर 2020 तक all shift question paper first and second with answer key, topic wise question paper Hindi English, most repeated question videos और notes. Download it on Google Play Store.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Nimi g net पर। दोस्तों मैथमेटिकल रीजनिंग में वैसे तो बहुत सारे टाइप्स आते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, लेकिन हमारी कोशिश ये है कि हम आपको वो क्वेश्चन जरूर करवाएं जो ugc net के अंदर बार बार आते हैं या कभी ना कभी आए हैं और उनमें से कभी संभावना बनती है दोस्तों वही क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके लिए कुछ और ऐसे टाइप्स लेके आए हैं जो ugc net के अंदर आए हैं और जो हमारे लिए करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से। अभी जो हमारा न्यू सिलेबस आया है दोस्तों ugc net paper first के लिए, तो उसके अंदर एक और टॉपिक नया ऐड हुआ है मैथमेटिकल रीजनिंग में, साधारण ब्याज, मूलधन और मिश्र धन वगैरह के बारे में ये टॉपिक ऐड हुआ है। इसमें से 2019 में क्वेश्चन आए हैं एक दो, पहले इसमें से क्वेश्चन नहीं आए, तो संभावना है कि आगे जो एग्ज़ाम हो हमारा दिसंबर का उसमें क्वेश्चन आ सकते हैं। तो देखते हैं कि ये क्वेश्चन किस तरह से होंगे। इसमें देखिए दोस्तों, वैसे तो हमने जो हमारी पिछली क्लासेस होती थी, 10वीं क्लास में हमने पढ़ाया, 8वीं क्लास में पढ़ाया, साधारण ब्याज क्या होता है, मूलधन क्या होता है, मिश्र धन क्या होता है, चक्रवर्ती ब्याज क्या होता है, वही कॉन्सेप्ट है हमारा, लेकिन अब थोड़ा सा हमें इसे रिवाइज करने की ज़रूरत है। अब देखिए सबसे पहले हम ये देखते हैं कि साधारण ब्याज जो होता है उसका फॉर्मूला क्या है और साधारण ब्याज मूलधन वगैरह क्या होते हैं, ये देखते हैं। देखिए सबसे पहली बात आती है मूलधन। मूलधन क्या होता है? मूलधन वो होता है दोस्तों जो हमारी शुरू की जो कॉस्ट होती है, जो पैसे हम किसी से लेते हैं, यानी कि जो हमारी ओरिजिनल कॉस्ट होती है उसे हम कहते हैं मूलधन कहते हैं। दर कहते हैं यानी कि जो रेट होता है, यानी कि दो प्रतिशत सैकड़ा ब्याज लिया है, दस प्रतिशत लिया है, या जितने प्रतिशत भी लिया हुआ होता है उसे हम कहते हैं रेट या दर कहते हैं। फिर समय यानी कि कितने टाइम के लिए हमने ब्याज लिया है तो वो होता है। और उसके बाद में जैसे कि हम बात करते हैं कि साधारण ब्याज निकालने का फॉर्मूला क्या है, तो इसका है दोस्तों मूलधन गुना में दर गुना में समय बटे में सौ। और ये हमने जो पिछली क्लासेस होती थी दसवीं क्लास में बहुत अच्छे तरीके से किया हुआ है। तो ये दोस्तों बिल्कुल सिंपल फॉर्मूला है, ये आपको याद रखना है। अब उसके बाद में आता है दोस्तों, अगर हमारे पास दर निकालनी हो, दर नहीं दी हुई, ब्याज मूलधन समय दिया हुआ हो तो दर कैसे निकालेंगे? तो इसका फॉर्मूला ये है दोस्तों, ब्याज गुना में सौ बटे में मूलधन गुना में समय, तो इस तरह से ये निकाल सकते हैं। उसके बाद है दोस्तों, अगर हमारे पास समय ना दिया हुआ हो और मूलधन दिया हुआ हो, दर ब्याज दी हुई हो, तो इसका फॉर्मूला ये है ब्याज गुना में सौ बटे में मूलधन गुना में दर। और उसके बाद जो एक और इम्पोर्टेंट आता है वो है दोस्तों चक्रवर्ती ब्याज। अब चक्रवर्ती ब्याज का जो फॉर्मूला वो ये है दोस्तों, मूलधन इंटू में वन प्लस में दर बटे में सौ, ये इसका फॉर्मूला है। और इसकी जो पावर है दोस्तों वो होगी समय होगी, और उसमें से फिर जो मूलधन हमारा है वो हम माइनस कर देंगे। और एक और चीज़ इसके अंदर आती है दोस्तों, वो है मिश्र धन। मिश्र धन क्या होता है? ब्याज प्लस में मूलधन का जोड़ होता है। तो दोस्तों ये बेसिक फॉर्मूले हैं, आप एक बार इन सभी को देख लेना, याद कर लेना जैसे तैसे करके, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन आने की काफ़ी संभावना है दोस्तों। अब इसमें ये देखते हैं दोस्तों, एक क्वेश्चन है, इसको करके देखते हैं। सालाना 12% की दर से एक निश्चित राशि को दोगुना होने में कितना समय लगेगा? ये कह रहा है कि हमारे पास कोई राशि है और उस पे 12% का ब्याज लगाते हैं तो उसे दोगुना होने में कितना टाइम लगेगा, ये हमें दिया हुआ है। यहाँ पे राशि है वो नहीं दी हुई, वो हमें अज्यूम करनी पड़ेगी। अब हम मान के चलते हैं कि हमने मान लिया कि जो मूलधन है हमारा वो हमने मान लिया दोस्तों 200 हमने मान लिया, और जो दर है दोस्तों, दर कितनी है यहाँ पे 12%। ये दोस्तों माना है दोस्तों, ये एज्यूम किया है हमने। और अब देखिए इसके अंदर क्या पूछा हुआ है, टाइम हमें निकालना है, समय यहाँ पे हमें निकालना है। और जो ब्याज है दोस्तों, ब्याज क्या होगा? अब देखिए इसके अंदर यहाँ पे इसने कहा है कि एक निश्चित राशि को दोगुना होने में, यानी कि वो दोगुना हो जाते है कुछ टाइम बाद में, कितनी हो जाती है? दोगुना हो जाती है। तो यहाँ पे हम 200 का दोगुना कितना होगा दोस्तों? 400 होगा। तो ब्याज कितना होगा दोस्तों? ब्याज जो है इंटरेस्ट कितना होगा? 400 माइनस में 200 हम कर लेते हैं तो कितना आ जाएगा हमारे पास, 200 यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, ये क्या आ गया हमारे पास, ये आ गया ब्याज आ गया, 200 रुपये ब्याज लगा है। ठीक है, और अब हम देखते हैं कि ये हमारे पास ब्याज आ गया तो इसका समय कैसे निकालेंगे। ये देखिए, अब देखिए दोस्तों ब्याज यहाँ पे हमने निकाल लिया, 200 रुपये निकाल लिया। ठीक है, अब यहाँ पे टाइम निकालेंगे। टाइम किस तरीके से निकालेंगे उसका फॉर्मूला देखिए दोस्तों, यहाँ पे है ब्याज गुना में 100 बटे में मूलधन गुना में दर। तो यहाँ पे इसको रखने की कोशिश करते हैं, यहाँ पे पहले लिख लेते हैं ब्याज गुना में 100, ये मूलधन गुना में दर। ठीक है, ब्याज हमने कितना निकाला 200 गुना में 100, मूलधन कितना था हमारे पास 200 ही हमारे पास मूलधन था। हमने माना था ना कि माना कि शुरू की जो हमारी अमाउंट होगी वो 200 रुपये, और जमा में ये क्या दर, दर कितनी है 12%। अब 200 से 200 कट गया, अब 12 से जब हम 100 को कट करेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, 8.33 यहाँ पे हमारे पास आएगा। और 8.33 को हम क्या कह सकते हैं दोस्तों, 8 साल और 4 महीने हम इसको कह सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे इसका आंसर डी आ जाएगा। तो इसी तरीके से थोड़े कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन देंगे वो हमें करने होंगे, लेकिन आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको ये सभी के सभी क्वेश्चन आ जाएंगे। आप इन फॉर्मूले को याद रखना। अब ये देखिए दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है हमारा, इस तरह के क्वेश्चन जून 2019 के अंदर आए थे। और इसके अंदर क्या कहा जाता है कि इसके अंदर हमें एक सीरीज़ दी जा दे दी जाती है, जैसे 1 से लेके 50 तक, 100 से लेके 200 तक, और उनमें पूछा जाता है कि इनमें इवन नंबर का जोड़ क्या होगा या नेचुरल नंबर का जोड़ क्या होगा। तो इन क्वेश्चन को हम किस तरह से करेंगे बिल्कुल आसानी से ये देखते हैं। ये देखिए, इसके अंदर इन्होंने क्या कहा है कि find the sum of all first 50 natural number. इसने कहा है कि शुरू के 50 प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या होगा। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं। प्राकृतिक संख्याएं जैसे 1 2 3 4 5 6 इस तरीके से कंटिन्यू जो चलती जाए उसे हम कहते हैं प्राकृतिक संख्या कहते हैं, नेचुरल नंबर कहते हैं। तो ये कहते हैं कि 1 से लेके 50 तक जो संख्या है उनका जोड़ कितना होगा वो हमें बताना है। अगर हम ऐसे मैनुअली जोड़ने जोड़ने लगे 1 2 3 4 5, तो ऐसे में हमारा बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। अब देखिए इसे फॉर्मूले के थ्रू किस तरह से करेंगे। ये देखिए इन्होंने कहा है कि नेचुरल नंबर, और नेचुरल नंबर का फॉर्मूला यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है। अब बात आती है एन। एन यहाँ पे क्या होगा, एन वो होगा जो सबसे लास्ट की जो टर्म हमें दी हुई होती है वो एन, एन होता है।
अब देखिए इसमें ये फॉर्मूले में पुट करके देखते हैं, एन यानी कि 50 इंटू में एन प्लस में वन यानी कि 50 प्लस में वन यहाँ पे हमने कर दिया और बटे में दो हमने यहाँ पे कर दिया इस तरीके से। अब देखिए दो से ये पचास कटेगा तो कितना आ जाएगा, पच्चीस यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा। और यहाँ पे क्या आएगा, आगे हम लिख लेते हैं पच्चीस इंटू में फिफ्टी वन हो गया, ठीक है। अब 25 को 51 से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो I think one two seven five यहाँ पे इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से आप कर सकते हैं दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सेकंड लगते हैं ये सब करने में। लेकिन अगर आप मैनुअली तरीके से करते हैं, जोड़ जोड़ के देखते हैं, तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो इसलिए हमें फॉर्मूले भी याद होना ज़रूरी है। Find the sum of all first fifty even number. यहाँ पे अगर इवन नंबर दे दिया जाए तो हमारा फॉर्मूला क्या लगेगा, एन इंटू में एन प्लस में वन। इसका क्या होगा, पचास इंटू में पचास प्लस में वन, तो ये क्या आ जाएगा दोस्तों, पचास इंटू में फिफ्टी वन। जब हम पचास और इक्यावन को मल्टीप्लाई करेंगे तो दोस्तों हमारे पास आ जाएगा पच्चीस सौ पचास, इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से इसको कर सकते हैं। और अगर ये ओड नंबर की बात कर ले यानी कि विषम संख्या की बात कर ले तो उसका फॉर्मूला ये लगेगा। इवन वो होते हैं जैसे दो चार छः आठ दस को हम इवन नंबर कहते हैं। तो ये क्वेश्चन वैसे ज़्यादा बार तो नहीं आया है, अभी आया जून दो हज़ार उन्नीस में आया, पहले इस तरह का कोई क्वेश्चन नहीं आया है। तो आप थोड़ा सा ध्यान देना दे लेना, वैसे बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट तो नहीं है ये। और आगे देखते हैं दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है हमारा करीब तीन से चार बार अभी तक आ चुका है और ये जून दो हज़ार उन्नीस के एग्ज़ाम में भी आया था इस तरह का क्वेश्चन। इसमें क्या होता है दोस्तों, चार चीज़ें दी हुई होती है और उनमें पूछा जाता है कि कौन सी चीज़ दूसरी चीज़ों से अलग है वो हमें बताना है। अब इसमें जैसे लखनऊ, ऋषिकेश, इलाहाबाद, पटना यहाँ पे दिया हुआ, हमें बताना है कि कौन सा अलग है। यहाँ पे जो लखनऊ है दोस्तों वो सबसे अलग है क्योंकि लखनऊ जो है गोमती के किनारे बसता है और ऋषिकेश, इलाहाबाद और पटना ये गंगा किनारे बसते हैं। तो इस तरह से हमें अलग देखना कि कौन सा अलग है। अब इससे रिलेटेड कुछ और क्वेश्चन देख लेते ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अब ये देखिए दोस्तों, उदाहरण अड़तालीस, एक शब्द का चयन करें जो समूह में दूसरे शब्दों से मेल नहीं खाता। अब देखिए यहाँ पे कैलेंडर है, तिथि है, मास है, दिवस है। अब यहाँ पे बिल्कुल आसानी से हम देख सकते हैं कि कैलेंडर, मास, तिथि ये सारे के सारे किसके अंदर आती है, कैलेंडर के अंदर आती है। ये जो तीनों बी सी डी कैलेंडर के पार्ट है, तो जो कैलेंडर है वो थोड़ा अलग हो जाएगा इससे।
आगे की 49 नंबर उदाहरण है, निम्नलिखित ऐसे शब्दों का चयन करें जो समूह में दूसरे शब्दों से मेल नहीं खाते। अब देखिए मयूर दिया है, गिद्ध दिया है, हंस दिया है, चिड़िया दिया है। तो इसके अंदर जो हंस जो है, हंस बिल्कुल अलग हो जाएगा। क्यों हो जाएगा दोस्तों? इन सब में केवल हंस ही जल पक्षी है। हंस क्या है जो पानी में तैरता है, लेकिन और जो है चिड़िया है, गिद्ध है, वो मयूर है, वो पानी में तैरते नहीं है। हाँ वैसे नॉर्मली तैर सकते हैं वो, लेकिन उनकी फितरत नहीं है तैरना। ज़्यादातर हंस ही पानी के अंदर तैरता हुआ हम देखते हैं। और इसके अलावा जैसे इस तरह के क्वेश्चन भी आ सकते हैं हमारे एग्जाम के अंदर कि इन्होंने दिया हुआ जैसे लोहा कॉपर, अब जिंक के आगे क्या आएगा वो हमें बताना है। तो सबसे पहले हमें इन दोनों के अंदर रिलेशन देखना होता है, इन तीनों के अंदर भी हम रिलेशन देख सकते हैं क्या रिलेशन है, और फिर इसमें से देखते हैं कि कौन इनमें से मैच कर रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो निकल और लोहा पावर जिंक ये क्या है कि सॉलिड स्टेट में होते हैं, तो ये क्या होगा, ठोस धातु होगी ये हमारी। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। लेकिन जो ए बी और डी क्यों नहीं होगा, वो सॉलिड स्टेट में नहीं होता। जो कार्बन जो होती है वो क्या होती है, गैस के रूप में होती है, और जो पारा जो होता है वो हमारा लिक्विड रूप में होता है। तो इस तरह से ये जो निकल जो है ये इन चारों से तीनों से अलग है, तो यहाँ से हमें आंसर निकल जाएगा। अब आगे है दोस्तों हमारे पास आलू, गाजर, मूली। अब इन इन तीनों से देखते हैं कि कौन सा मेल खाता है। अब देखिए इसने दिया है टमाटर, पालक, तिल और मूंगफली। अब देखिए यहाँ पे आलू, गाजर, मूली ये तीनों के तीनों क्या है, ज़मीन के अंदर उगते हैं, यानी कि एज ए जड़ टाइप में होते हैं ये। इसी तरीके से जो मूंगफली है वो भी ज़मीन के अंदर उगती है। तो यहाँ से हमारा आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे क्वेश्चन, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो जिनकी संभावना बनती है आगे आने की। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करवाएंगे। नंबर एक पे दोस्तों हम आपको all ten unit study notes देंगे, न्यू अपडेटेड सिलेबस के अनुसार, प्लस में सितंबर 2020 में जो क्वेश्चन आए हैं उसके अनुसार हमने ये नोट्स तैयार किए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ऑल टेन यूनिट के Videos देंगे, एड फ्री Videos आपको मिलने वाली है। इसके साथ साथ नंबर तीन पे दोस्तों हम आपको दो हज़ार बारह से लेके दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में विद आंसर की आपको मिलने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको दो हज़ार बारह से लेके दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक टीचिंग के क्वेश्चन अलग देंगे, रिसर्च के अलग देंगे, कम्युनिकेशन के अलग देंगे। इस तरह से सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में बताएंगे, प्लस में आपको नोट्स भी देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों फ्री में हम आपको 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक old year question paper second भी देंगे विद आंसर की। और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपका Live Mock Test लेंगे यूट्यूब पे। तो दोस्तों अगर आपको एक कोर्स ज्वाइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कीजिए या फिर लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है।